हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Diarrhoea treatment in children, यानी कि बच्चों के अंदर अगर लूज मोशन हो जाए तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा। सबसे पहले हम इसके कारण के बारे में बात करते हैं कि बच्चों में जो Diarrhoea होता है उसके कारण क्या-क्या है, फिर हम ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो 70% जो कारण है वो वायरल कोज होता है और 30% जो कोज है वो या तो बैक्टीरियल कोज हो सकता है या फिर प्रोटोजोअल कोज हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम मानते हैं कि बच्चे को वायरस की वजह से Diarrhoea हुआ है, यानी कि वायरल कोज है। ठीक है, अगर वायरल कोज की वजह से बच्चे को Diarrhoea हुआ है तो फिर तो बच्चे को किसी भी टाइप की एंटीबायोटिक नहीं दी जाती है। वायरल कोज की वजह से हुआ Diarrhoea अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन जो बात समझने की है वो मैं अब बताता हूँ। कोज कुछ भी हो Diarrhoea का, Diarrhoea के अंदर वाटर लॉस होता है और साथ ही इलेक्ट्रोलाइट का भी लॉस होता है, जिसकी वजह से बॉडी में डिहाइड्रेशन हो सक हो जाता है। ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। तो डिहाइड्रेशन से बचने के लिए Diarrhoea के अंदर ओ आर एस का यूज किया जाता है, यानी कि ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन या फिर ओरल रिहाइड्रेशन साल्ट, इसका यूज किया जाता है। ठीक है, मैं आपको इसकी पिक्चर भी दिखा देता हूँ। ये है ओ आर एस जो कि Diarrhoea के अंदर यूज किया जाता है। किसके लिए? रिहाइड्रेशन के लिए। ठीक है, ताकि डिहाइड्रेशन ना हो। ओके, डिहाइड्रेशन का मतलब होता है वाटर की, पानी की कमी होना शरीर के अंदर। ठीक है, तो पहला तो ट्रीटमेंट ये है कि ओ आर एस दिया जाएगा। दूसरा है कि जिंक सिरप दिया जाता है Diarrhoea के अंदर। अब ये जिंक सिरप क्या करता है, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। जिंकोनिया नाम से ये है, ये है जिंक सिरप। ठीक है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जिंक सिरप। जो ये जिंक सिरप है ये Diarrhoea की सीवियरिटी को कम कर देता है, यानी कि जो Diarrhoea दिन में 3 बार हो रहा होता था वो Diarrhoea की जो फ्रीक्वेंसी है उसको रिड्यूस कर देगा। ठीक है, मान लो पहले बच्चे को Diarrhoea मतलब Loose motion पूरे दिन में 3 बार हो रहा था, ठीक है, लेकिन जैसे ही जिंक सिरप आपने दिया तो जिंक सिरप से आप, आपको देखने को मिला कि बच्चे की फ्रीक्वेंसी Diarrhoea की घट गई है, अब वो 2 ही बार Diarrhoea हो रहा है। ठीक है, तो जैसे जैसे आप जिंक सिरप देते जाओगे, उसका यूज करते जाओगे तो Diarrhoea वो ठीक हो जाएगा। ओके, और दूसरी, दूसरा पॉइंट और बताता हूँ, जिंक की डेफिशिएंसी की वजह से वाटर और इलेक्ट्रोलाइट एब्जॉर्ब नहीं हो पाते हैं। ठीक है, जिसकी, जिसके वजह से उनका लॉस होता रहता है। तो अगर आपने जिंक सिरप दिया है बच्चे को तो जिंक हेल्प करेगा वाटर और इलेक्ट्रोलाइट के एब्जॉर्प्शन में, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन नहीं होगा। ठीक, तो ये भी इसकी, इसका एक काम होता है जिंक सिरप का। ओके, तो ये चीज़ मैंने समझाई। अब बात करते हैं क्या डोज देनी चाहिए, किस तरीके से आपको ये जिंक सिरप देना है। तो डोज की बात मैं आपको बताता हूँ। आपको दिख रहा होगा जिंकोनिया नाम से है जिंक सिरप। ठीक है, और इस साइड में आपको इसके पीछे का हिस्सा दिख रहा होगा जिसके ऊपर लिखा है हर 5 एम एल के अंदर जिंक जो है वो ट्वेंटी एम जी है। तो हर 5 एम एल में 20 एम जी क्या है, जिंक है। अब इसकी डोज की बात करते हैं कि कितना जिंक सिरप आपको बच्चे को देना है, ठीक है। अगर बच्चा छः महीने से कम की उम्र का है तो उसको 10 एम जी ये जो जिंक सिरप है ये देना है, ठीक है। लगभग आपको 10 से 12 दिन तक ये देना है, ओके। अगर बच्चे की उम्र छः महीने से ऊपर की है तो उसको आपको 20 एम जी देना है और सेम 10 से 12 दिन तक, ठीक है। अब ये 10 एम जी और 20 एम जी कैसे कैलकुलेट करोगे, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर कंपोजिशन लिखी हुई है कि हर पाँच एम एल में 20 एम जी है, ठीक है। अगर बच्चे की उम्र छः महीने से ऊपर की है तो आप उसको पाँच एम एल दोगे, पाँच एम एल का मतलब क्या है, बीस एम जी हो जाएगा। अगर बच्चे की उम्र छः महीने से कम की है तो दस एम जी देना है, यानी कि पाँच एम एल में कितना है, बीस एम जी, तो ढाई एम एल में कितना होगा, दस एम जी। तो इस सिचुएशन में आप ढाई एम एल दोगे, अगर इस सिचुएशन में आप पाँच एम एल दोगे, ठीक है। तो ये डोज रहेगी जिंक की। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब वापिस से उसी स्लाइड पर आते हैं। देखिए ओ आर एस का यूज किया जाता है, जिंक सिरप का यूज किया जाता है, दोनों के बारे में हमने बात कर ली। अब यूज किया जाता है प्रीबायोटिक का, ठीक है। तो डॉक्टर के द्वारा Diarrhoea के अंदर प्रीबायोटिक भी दी जाती है बच्चे को। अब प्रीबायोटिक क्यों दी जाती है, देखिए अगर बच्चे को पहले से किसी भी टाइप का इन्फेक्शन है और बच्चे को एंटीबायोटिक दी जा रही है तो ज़्यादा एंटीबायोटिक का यूज़ करने की वजह से इंटेस्टाइनल जो फ्लोरा होता है उसके अंदर गुड बैक्टीरिया का बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से Diarrhoea हो जाता है। तो प्रीबायोटिक्स दी जाती है ताकि इंटेस्टाइनल फ्लोरा के अंदर गुड बैक्टीरिया का जो बैलेंस डिस्टर्ब हुआ है वो वापस से नॉर्मल हो जाए, ठीक है। इसलिए प्रीबायोटिक का भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको जो ये तीनों चीज़ें हैं ये बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी, ओके। तो दोबारा से मैं सारी चीज़ों को वाइंड अप कर देता हूँ बिल्कुल दस सेकंड के अंदर। वायरल कोज के अंदर किसी भी टाइप की एंटीबायोटिक का यूज़ नहीं किया जाता है। Diarrhoea किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो वायरल कोज की वजह से हो, चाहे बैक्टीरियल कोज की वजह से हो, चाहे प्रोटोजोअल कोज की वजह से हो, Diarrhoea के अंदर वाटर और इलेक्ट्रोलाइट का लॉस होता है जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन हो, हो जाता है। तो उस सिचुएशन में ओ आर एस दिया जाता है, जिंक सिरप भी दिया जाता है और प्रीबायोटिक भी दिया जाता है। ये बाकी हमने डिटेल में देख लिए हैं क्यों दिए जाते हैं। अब हम बात करते हैं अगर बच्चे के अंदर बैक्टीरियल कोज या फिर प्रोटोजोअल कोज की वजह से Diarrhoea हो जाए तो क्या करना है। तो देखिएगा नेक्स्ट स्लाइड में हम आते हैं। देखिएगा ध्यान से समझिएगा, एक एक पॉइंट समझिएगा। देखिए सबसे पहले अगर बैक्टीरिया की वजह से Diarrhoea है तो बच्चे को ofloxacin syrup दिया जाएगा, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर प्रोटोजोआ की वजह से Diarrhoea है तो Metronidazole syrup दिया जाएगा। बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ दोनों की वजह से जब Diarrhoea होता है, दोनों की वजह से जब इन्फेक्शन होता है तो उसको मिक्स्ड इन्फेक्शन बोला जाता है। तो मिक्स्ड इन्फेक्शन की वजह से, यानी कि बैक्टीरिया और प्रोटोजोअल दोनों ही कारण हैं, तो उनकी वजह से जब Diarrhoea होता है तो कॉम्बिनेशन दिया जाता है किसका, ofloxacin का और Metronidazole का, ठीक है।
अब ofloxacin तो बैक्टीरिया को मारेगा और जो Metronidazole है वो प्रोटोजोआ को, तो जिसकी वजह से Diarrhoea ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने ये अलग-अलग करके आपको बताया है। I hope आपको ये जो ये तीनों पॉइंट मैंने बताए हैं ये आपको समझ में आ गए होंगे। अब कई बच्चों का क्वेश्चन ये होगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि बैक्टीरियल कोज है, प्रोटोजोअल कोज है, हमें का मतलब है डॉक्टर को कैसे पता चलेगा, ठीक है। डॉक्टर कैसे आइडेंटिफाई करता है, जाहिर सी बात है बैक्टीरियल कोज है, प्रोटोजोअल कोज है, इसको जानने के लिए टेस्ट किया जाता होगा, स्टूल टेस्ट किया जाता है, तभी पता चलेगा ना, ठीक है। मोस्टली केसेज के अंदर ना मिक्स्ड इन्फेक्शन मिलता है, यानी कि बैक्टीरियल और प्रोटोजोअल कोज मिलता है। वहाँ पर डॉक्टर बच्चे को ये सिरप देता है, ठीक है, कॉम्बिनेशन वाला ofloxacin और Metronidazole का सिरप देता है। अब इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। ये रहा हमारा ofloxacin एंड Metronidazole का सिरप। ये कब दिया जाएगा? अगर बैक्टीरिया और प्रोटोजोअल कोज है तब दिया जाएगा, ठीक है। ये क्या है? ये सिरप है, आपको दिख रहा होगा ओफ ओफ्लोमैक एम फोर्ट के नाम से, ठीक है। अलग-अलग नाम से आता है, आगे मैं बताऊंगा, एक और नाम है जो आगे अगली स्लाइड में है, ठीक है। सबसे पहले आप इसकी डोज समझिएगा, देखिएगा देखिएगा इस स्लाइड के अंदर मैंने एक एक बताया कि बैक्टीरियल कोज है तो ofloxacin, प्रोटोजोअल कोज है तो Metronidazole। अब इसकी डोज समझिएगा ध्यान से। ofloxacin की डोज कितनी होगी? अगर बच्चे को Diarrhoea है तो वहाँ पर उसको ofloxacin भी दी जाती है, ठीक है। जो ofloxacin का सिरप है वो दिया जाता है। मैं यहाँ पे केवल ofloxacin syrup है ना, ये तो है किसके अंदर, कॉम्बिनेशन में, मैं केवल ofloxacin syrup के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। Dose of ofloxacin in children, बच्चे में ofloxacin कितना दिया जाएगा, क्या डोज रहेगी? तो ofloxacin की जो डोज है वो रहेगी पंद्रह M G per K G per day in two divided dose. कहने का मतलब ये है बच्चे का वजन अगर एक किलोग्राम है तो उसको पंद्रह एम जी देंगे एक दिन में और डिवाइडेड डोज में देंगे, ठीक है। अगर बच्चे का वजन दस किलोग्राम है तो उसको हम डेढ़ सौ एम जी देंगे, ठीक है, डेढ़ सौ एम जी देंगे, वो भी डिवाइडेड डोज में। पिछहत्तर एम जी सुबह देंगे और पिछहत्तर एम जी शाम को देंगे। तो इस तरीके से ये जो लाइन है ये इसका मतलब है, ठीक है। सेकंड है Metronidazole की क्या डोज रहेगी, तो Metronidazole की डोज रहेगी बीस से पचास M G per K G per day, ठीक है। एवरेज मान के चलूँ तो thirty M G per K G per day इसकी डोज रहेगी। तो ये तो बताया मैंने ofloxacin और Metronidazole अलग अलग का। अब कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। देखिएगा बच्चे को जब Diarrhoea होता है, जब मिक्स्ड इन्फेक्शन की वजह से होता है, तो कॉम्बिनेशन के अंदर सिरप दिया जाता है, यानी कि ये वाला सिरप दिया जाएगा।
जिसका कंपनी का नाम तो मैं बता देता हूँ ओ टू एम, जो ये ब्रांड नेम है, इसके अंदर है ofloxacin और Metronidazole. अब ध्यान से देखिएगा, जो ये बोतल है ना, इसके पीछे लिखा हुआ होगा, जो यहाँ पे मैंने ये जूम करके दिखाया है, ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है। Each five M L contains ofloxacin hundred M G और Metronidazole दो सौ एम जी, ठीक है। ofloxacin तो है सौ एम जी और जो Metronidazole है वो है दो सौ एम जी, कहाँ, पाँच एम एल के अंदर, ठीक है। तो ये आपको बच्चे को देना है। अब, अब देखिएगा कितना देना है, अब डोज की बात आती है, ठीक है। जो डॉक्टर है वो ये प्रिस्क्राइब करेगा ofloxacin और Metronidazole का सिरप प्रिस्क्राइब करेगा Diarrhoea के अंदर, ओके। अब अलग-अलग तो डोज हमने जान ली कि अलग-अलग तो ये रहेगी डोज, लेकिन हम, हमारे पास तो क्या है, हमारे पास तो कॉम्बिनेशन वाला सिरप है, इसके अंदर डोज क्या रहेगी, इसके अंदर Dose Calculate करनी है ofloxacin को मानकर। आपको क्या ofloxacin को कंसीडर करना है, फिर इसकी डोज आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ जो आपको सोल्व करना है और आपको कमेंट के अंदर बताना है। अगर बच्चे का वज़न 20 केजी है तो मुझे आप ये बताओ कमेंट करके कि जो ये ओ टू एम सिरप है ये कितना देना है, सुबह कितना देना है और शाम को कितना देना है, ठीक है। कमेंट में आपको बताना है कि मॉर्निंग में इतने एम एल और इवनिंग में इतने एम एल, ये कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। अगर आपने ये सही से कमेंट कर दिया तो इसका मतलब आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया है, ठीक है। याद रहे इसकी डोज कैसे कैलकुलेट करनी है इस कॉम्बिनेशन वाले की, इसको मानकर केवल ofloxacin कंसीडर करना है, इसको आपको नेग्लेक्ट कर देना है। केवल ofloxacin को कंसीडर करो, Dose Calculate करो और कमेंट के अंदर बताओ, ठीक है। अगर आपसे नहीं हो रही है तो इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा। उसके अंदर मैं पूरा Dose Calculate करके बताऊंगा कि किस तरीके से Dose Calculate करनी है, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसके अंदर हमने देखा कि बच्चों के अंदर अगर Diarrhoea यानी कि loose motion हो जाए तो उसका क्या-क्या treatment होता है जो कि डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब एक और बात ध्यान से सुन लीजिएगा, जो ये ofloxacin होता है ना इसके अंदर और जो Metronidazole होता है, इसके ना साइड इफ़ेक्ट होते हैं। कहीं आप अपने आप से बिना डॉक्टर के कंसल्टेंट के आप अपने आप से बच्चे को दे दो और बच्चे को साइड इफ़ेक्ट हो जाए, ठीक है। तो आपको बच्चे को अपने आप से ट्रीट नहीं करना है, डॉक्टर को आपको दिखाना है, ठीक है। मैं बता देता हूँ क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। ofloxacin के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं टेंडनाइटिस यानी कि टेंडन के अंदर स्वेलिंग, ज्वाइंट पेन हो सकता है, जोड़ों के अंदर पेन हो सकता है, ठीक है, ज्वाइंट के अंदर स्वेलिंग हो सकती है, मसल पेन हो सकता है। ये है ofloxacin के साइड इफ़ेक्ट। Metronidazole के साइड इफ़ेक्ट जैसे हेडेक हो सकता है, वोमिटिंग आ सकती है, है ना, भूख का ना लगना हो सकता है, डिजीनेस हो सकता है, गैस्ट्रिक अपसेट हो सकता है। तो ये होते हैं Metronidazole के साइड इफ़ेक्ट, ठीक है। तो अपने आप से आपको जो ये एंटीबायोटिक का जो सिरप है, जो ofloxacin और Metronidazole का कॉम्बिनेशन में, ये अपने आप से नहीं देना है, डॉक्टर को दिखाना है। अब दूसरी बात और मैं आपको बता देता हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर बच्चे के अंदर Diarrhoea हुआ है और उसकी फ्रीक्वेंसी रिड्यूस नहीं हो रही है, ठीक है, तो आप तुरंत से तुरंत क्या है डॉक्टर से मिलिएगा, डॉक्टर को आपको डॉक्टर को दिखाना है अपने बच्चे को, क्योंकि Diarrhoea के केस में बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाता है, इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो जाता है, जिसकी वजह से जो सिचुएशन है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए बच्चे की अगर फ्रीक्वेंसी नहीं डिक्रीज़ हो रही है तो आपको डॉक्टर को दिखाना ही दिखाना है, ठीक है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आई होप आपको ये समझ में आया होगा।